हेलो हैप्पी मॉर्निंग एवरीवन। तो कैसे हैं आप? उम्मीद करते हैं आप बहुत अच्छे होंगे। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि किस प्रकार से आप अपने बोर्ड एग्जाम में बेहतर से बेहतर स्कोर कर पाएंगे। देखो, सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट जानकारी इसमें ये है कि आप इस वीडियो को सबसे पहली बात कि आप अंत तक देखें, स्किप करके बिल्कुल भी ना देखें, क्योंकि वीडियो आपका लंबा बिल्कुल नहीं होने वाला है, एंड टू एंड सारी जानकारी देने वाले हैं। सबसे पहली बात यह है कि आपका बोर्ड एग्जाम की डेट जैसे ही निश्चित होगी, आपके दिल में धक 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 होना शुरू हो गई होगी। तो इस धक धक को होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी भी है, क्योंकि आ, थोड़ा सा सीरियस होना पड़ता है, क्योंकि आपके बोर्ड एग्जाम का यही तय करेगा कि आपके आगे किस प्रकार से कैरियर को बनाने वाला है। क्योंकि वैसे तो बोर्ड एग्ज़ाम में क्या कोई भी एग्ज़ाम आपका जीवन का जो आपके अंदर का जो टैलेंट है वो निर्धारित नहीं कर सकता, लेकिन बोर्ड एग्ज़ाम में इतना ज़रूर निर्धारित करता है कि आपने कितनी पढ़ाई कैसी क्या की है। तो सबसे पहली बात ये आती है कि आप अपने अंदर का डर कैसे निकालें कि बोर्ड एग्ज़ाम का जो है। तो सबसे पहली बात ये कि आप बोर्ड एग्ज़ाम में बिल्कुल वैसे बैठें जिस प्रकार से आप टेस्ट में बैठते हैं, क्योंकि मैंने अक्सर देखा है कि बच्चे टेस्ट के नाम से इतना नहीं डरते हैं और उनसे कहा जाए कि बोर्ड एग्ज़ाम देना है, बहुत ज़्यादा उनके अंदर डर बैठ जाता है और ये बोर्ड एग्ज़ाम में कैसा क्या होगा। लेकिन ऐसी बिल्कुल ज़रा सी भी कोई बात होती ही नहीं है जो उनके लिए डर वाली बात है। तो सबसे पहली बात मैं यही कहूँगा कि आप अपने अंदर का डर बिल्कुल निकाल दें, क्योंकि बोर्ड एग्ज़ाम में आपकी पिटाई नहीं होने वाली, आपसे कोई टॉर्चर नहीं करने वाला, आपको सिर्फ कोई डिस्टर्ब भी नहीं करेगा, आपको सिर्फ तो सिर्फ अपना एग्ज़ाम में टाइम देना है, ध्यान देना है, सब कुछ वही करना है। तो आप अपने पढ़ाई का डर कैसे निकालें, तो यहाँ पर दो महत्वपूर्ण जानकारी निकल के आती हैं। अगर आप मस्ती में हैं तो आपके पास दो ऑप्शन है, या तो आपने खूब जम के पढ़ाई कर ली है, दूसरा कारण आपने बिल्कुल पढ़ाई नहीं की है। तो बिल्कुल पढ़ाई नहीं की है तो आपको थोड़ा सा सीरियस होने की ज़रूरत है कि आप इन 10-15 दिन के अंदर पढ़ाई को बहुत अच्छे से कर सकते हैं। कैसे? आप पढ़ाई को इस प्रकार से कर सकते हैं कि आप अपने मॉडल पेपर उठा लीजिएगा और वहाँ से आप ये देखिएगा कि अब तक के कितने ऐसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं जो अब तक आए हुए हैं और हमारे लिए उनको करना चाहिए। बात समझ में आई ना? बात आई कि उनको अगर आप करते हैं तो आपके एग्जाम में स्कोर करने का जो चांस है और ज़्यादा बढ़ जाएंगे। आप पास तो कर ही ले जाएंगे, लेकिन साथ ही साथ आपके जो बोर्ड एग्जाम में नंबरिंग है वो ऊपर हो जाएगी। यानी कि आप उन क्वेश्चन को करें जो अब तक सबसे ज़्यादा मात्रा में पूछे गए हैं। दूसरी बात, आपने जितना अब तक पढ़ लिया है उसको अच्छे से रिवाइज करने की कोशिश करें, क्योंकि उनका टाइम टेबल बना लें और पर डे के हिसाब से जो आपके इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है उनका शॉर्ट नोट्स बना लें। यानी कि आप शॉर्ट में उनको कैसे याद रख सकेंगे, क्योंकि आप बहुत समुद्र जैसा पढ़ते हैं और नदियों जैसा याद रख पाते हैं और फिर उसमें एक बाल्टी के एक गिलास के बराबर लिख पाते हैं। उसकी मेन चीज़ यही होती है कि आप उनको रट्टाफिकेशन के अकॉर्डिंग बस अपने अंदर समाहित करते रहे और लास्ट में आपको कोई भी चीज़ तैयार नहीं हुई। तो मैं आपको यही सजेस्ट करूँगा कि आप उनके शॉर्ट नोट बनाएं, छोटे-छोटे, यानी कि आप किस किस प्रकार से उनको तैयार कर सकते हैं। इससे फ़ायदा ये होने वाला है आपके लिए कि आप एग्ज़ाम टाइम में एक बार सिर्फ नज़र फेरने की ज़रूरत है, अच्छा ये ये होता है, ये ये होता है, और आप बहुत जल्दी से उनको तैयार कर पाएंगे। तो ये आपके लिए बहुत बेनिफिशियल रहेगा। तो दूसरी बात की अगर हम बात करें, आप टाइम टू टाइम खाना लें, एनर्जी वाला खाना लें। दूसरी बात यह है कि एनर्जी वाले खाना लेने से फ़ायदा क्या होगा, आप अगर खाना खाएंगे, जैसे कि आपने रोटियां खाई, तो रोटियां आपको क्या करेंगी, सुस्ती देंगी, आपके अंदर बहुत ज़्यादा एकदम नींद सी आने लगेगी। तो इस कंडीशन में आप ज़्यादा से ज़्यादा आप तरल चीज़ों को लें, जैसे कि दूध हो गया उसको आप लें, चाय को लें, कॉफ़ी को लें, अगर आपके पास होती है तो, नहीं तो चाय हर जगह पे अवेलेबल हो जाती है। तो मैं आपको यही सजेस्ट करूँगा कि आपने जितना अब तक पढ़ लिया है उतना कवर करने की कोशिश करें, हड़बड़ाएँ बिल्कुल भी नहीं, बिल्कुल भी प्रेशर ना लें। प्रेशर होने वाली बात होती है, लेकिन आप प्रेशर तभी, एक बात सोचिएगा, आप प्रेशर करके कर क्या सकते हैं, कुछ भी नहीं कर सकते। आपके करने की जो चीज़ें हैं वो ये है कि आप अच्छे से उनको प्रिपेयर करें, तैयार करें, अच्छे से खुद को तैयार करें, मेंटली रूप से तैयार करें और डिस्ट्रैक्शन से बचें। आप इस बात को बिल्कुल भी ना बोलें कि हमें कुछ भी नहीं आता, आपको बस यही बोलना है हमें बहुत कुछ आता है, हमने बहुत कुछ तैयार कर लिया है। इस प्रकार की कंडीशन अगर आप अपने अंदर रखेंगे तो यकीनी रूप से आप बोर्ड एग्जाम में बहुत बेहतर कर पाएंगे। वहीं पर बात करें आपके थोड़े से स्कोर के बारे में, तो आप स्कोर कर सकते हैं। सबसे अच्छी बात, आप टॉपर्स के बारे में देखें कि उन्होंने कैसे तैयारी की है, तो उनके बारे में अगर आप देखेंगे तो कई सारी वेबसाइट्स हैं, कई सारे चैनल हैं जिनके माध्यम से आपको पता चल पाएगा कि उन्होंने, उन टॉपर्स ने कैसी कैसी तैयारी की थी और क्या-क्या रणनीति बनाई थी। अगर आपने बहुत अच्छी तरीके से तैयार कर लिए हैं तो आपको उन चीज़ों को देखना है कि हम पास तो कर ही ले जाएंगे, लेकिन ऐसी कौन सी चीज़ें हैं जो हमारी छूट रही हैं, उनको आप अच्छे से कवर कर सकते हो। अब हम बात करते हैं उन सब्जेक्टों की जिसमें बच्चों ने तैयारी कर पाई है लेकिन बहुत कम मात्रा में कर पाई है। तो मैं आपको बताऊंगा कि उस सब्जेक्ट में आपको थोड़ा सा ज़्यादा सी मेहनत करने की ज़रूरत है, क्योंकि वो आपका बहुत सारी मेहनत बेकार कर देगा। जितनी भी आपने एक साल मेहनत की है वो उसमें आपको बहुत ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत है। इसलिए अभी जाग जाओ अगर नींद से आप नहीं जागे हैं तो, क्योंकि आप अगर अभी नहीं जागे तो पूरे एक साल के लिए जागोगे, ठीक है। तो इससे ज़्यादा मैं आगे कुछ कहूँगा नहीं, तब तक के लिए बस आपसे विदा लेता हूँ, लेकिन आपकी बोर्ड परीक्षा के लिए बेस्ट ऑफ लक, ठीक है। जय हिंद, वंदे मातरम।